मिशन एप्पल के तहत पौड़ी जिले में सेब के नौ माडर्न फार्म तैयार किए गए हैं। पौड़ी मुख्यालय का सेब बगीचा उत्पादकों के लिए मिसाल बन गया है। इस बगीचे में ग्रेनीस्मिथ, रेड बिलोक्स, डेरकार्ली और रेडकाॅन किस्म के सेब लगे हैं। इसके अलावा जिले में कलुण, सिरोली, वीणा मल्ली, माण्डाखाल, सीली मल्ली, गढ़कोटी और मरखोला गाँव में एप्पल फार्म तैयार किए गए हैं। जिलाधिकारी धीराज गर्ब्याल ने बताया कि नैनीडांडा विकासखंड के पटेलिया में उच्च कोटि की नर्सरी तैयार की गई है। इस नर्सरी के लिए हॉलैंड से दस हजार क्लोनल रूट स्टॉक मंगाकर काम किया जा रहा है। यहाँ सेब की उत्तम प्रजाति की पौध तैयार की जा रही है, जिसके माध्यम से 15 एकड़ सेब के बागान प्रतिवर्ष तैयार किए जाएंगे।
इसमें लगभग नौ माडर्न फार्म हम लोगों ने तैयार की हैं। इन मॉडर्न फार्मों के अतिरिक्त लगभग हमने एक अपनी नर्सरी भी तैयार की है पटेलिया में, जिसमें चार पाँच हज़ार पौधे हम फिलहाल एक साल में तैयार करेंगे और उसकी कैपेसिटी भी हम लोग बढ़ा रहे हैं। जो पटेलिया फार्म है हमारा, वहाँ पे रूट स्टॉक हम लोगों ने हॉलैंड से मंगाया है, तो वो रूट स्टॉक लगने का काम शुरू हो रहा है। तो ये पूरे ज़िले के लिए काफ़ी अच्छी खबर ये है कि किसी सरकारी नर्सरी में आप हॉलैंड से मंगाए गए रूट स्टॉकों के माध्यम से हम लोग पौधे तैयार करेंगे, जो भविष्य में इस जनपद के लिए एक किसानों की आय को बढ़ाने के लिए काफ़ी अच्छा काम करेंगे।
वहीं काश्तकारों में भी सेब उत्पादन को लेकर उत्साह है। अगर सेब उत्पादन का प्रयोग सफल रहा तो निकट भविष्य में पौड़ी को सेब उत्पादक के क्षेत्र में एक नई पहचान मिल सकती है।